Hello friends, welcome back to JEE tutorial. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं aufbau principle, जो कि हमारा ये जो इसका यूज होता है भाई, ये हम जब किसी एलिमेंट का electronic conflagration हम बनाते हैं तो एक aufbau principle, एक हंड्स रूल, ये दो प्रिंसिपल जो है इनका कॉन्सेप्ट आपको अच्छी तरह आना चाहिए, तभी आप किसी एलिमेंट का electronic conflagration सही तरीके से आप कर पाओगे। ओके, तो आज की इस वीडियो में फिलहाल हम सीखने वाले हैं aufbau principle. इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम सीखने वाले हैं हंड्स रूल। aufbau principle बताता है पहले कौन सा ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन जाएगा, और हंड्स रूल बताता है पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। आप ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन फिल करोगे वो उसका पेयरिंग पे उसका जोड़ा किस प्रकार रहेगा वो बताता है हंड्स रूल। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं aufbau principle. तो आइए हम लोग aufbau principle, प्रिंसिपल को हम अच्छी तरह समझते हैं। देखिए यहाँ पे जो aufbau वर्ड है ये जर्मनी वर्ड से लिया गया है, जर्मन वर्ड से लिया गया है, जिसका कि मतलब होता है कंस्ट्रक्शन, किसी चीज़ का कंस्ट्रक्शन यानी कि बनावट या फिर संरचना। ओके, तो इस ये जो प्रिंसिपल बेस है ये बताता है हमारा जो एटम है, एटम के न्यूक्लियस के चारों ओर जो ऑर्बिट है, तो कौन सा ऑर्बिट का एनर्जी कम है, कौन सा ऑर्बिट का एनर्जी ज़्यादा है। यानी aufbau principle हम क्यों पढ़ रहे हैं भाई, ये बताता है कि किस ऑर्बिट का एनर्जी ज़्यादा कम है उस हिसाब से इलेक्ट्रॉन उसमें फिल होगा ऑर्बिटल में। यानी इलेक्ट्रॉन चाहता है कि हम पहले उस subshell या ऑर्बिटल में जाएं जिसकी एनर्जी क्या हो, कम हो। ओके, तो किसकी एनर्जी कम या ज़्यादा हो ये बताएगा aufbau principle. और इस रूल को aufbau principle ने एक रूल दिया है n plus l rule. कौन सा rule? N plus L rule. यहाँ पे एन और एल क्या है इसके बारे में हम लोग समझेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे समझेंगे कि ये बेस किस पे है, ये जो aufbau principle किसे पे बेस्ड है। तो aufbau principle energy of orbital या subshell, यानी ऑर्बिटल का एनर्जी और subshell ये aufbau principle में बताएगा। ओके, यानी electron first occupy lower energy orbital या subshell, आप कह सकते हैं, यानी इलेक्ट्रॉन पहले उस ऑर्बिटल में जाएगा, उस ऑर्बिटल में फिल होगा जिसका एनर्जी कम रहेगा, फिर उसके बाद अगला ऑर्बिटल में भरा जाएगा जो इस उससे ज़्यादा जो, जो एनर्जी वाला होगा, फिर अगला ऑर्बिटल में भरा जाएगा जो फिर उससे ज़्यादा एनर्जी वाला होगा। यानी पहले लोअर एनर्जी वाला भरा जाएगा, फिर उससे जो हाई एनर्जी रहेगा ऑर्बिटल का उसमें जाएगा, फिर इस तरह से वो फिल होगा ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन। ओके, यानी इलेक्ट्रॉन का जो फिलिंग होगा increasing order of energy of orbital या subshell. ओके, यानी हम कह सकते हैं कि एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा n plus l का। n plus l rule यहाँ आया ही इसीलिए है कि हमें ये बताए कि किस ऑर्बिटल का एनर्जी ज़्यादा है या फिर किस ऑर्बिटल की एनर्जी कम है। तो फिलहाल इतना हम लोग कॉन्सेप्ट जान चुके हैं कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो ऑर्बिटल में फिल होगा, यानी जिसकी एनर्जी पहले कम है पहले उसमें इलेक्ट्रॉन जाएगा, यानी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में, बढ़ते क्रम में। ओके, अब मैं इसे रफ करता हूँ और मैं समझता हूँ कि aufbau principle आखिर n plus l rule आखिर हम अप्लाई कैसे करेंगे, ऐसे हम कैसे हम जानेंगे n plus l rule है। तो उससे भी पहले हम करेंगे क्या भाई, एक सीधा आपको एक चार्ट है जो कि आपको पहले भी देख चुके हैं, वो ये चार्ट है कि ये वन एस, Two s, two p, three s, three p, three d, four s, four p, four d, four f, five s, five p, five d, five f, इस प्रकार ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इसमें फिल होगा। फिर six s, six p and so one, इस प्रकार ये सिक्स डी, सिक्स एफ, उसी प्रकार seven s, seven p, seven d, seven f, इस प्रकार ये जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन क्या, इलेक्ट्रॉन जो ये ऑर्बिटल में फिलिंग होगा कि वो किस आधार पर फिलिंग होगा? क्या इलेक्ट्रॉन को हम पहले इसमें भर के फिर इसमें, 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 इस प्रकार भरा जाएगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इलेक्ट्रॉन जो पहले जाएगा वो पहले इस ऑर्बिटल में जाएगा, ये जब ऑर्बिटल फुल हो जाएगा भाई तो इलेक्ट्रॉन फिर ऊपर की ओर आएगा, फिर इसमें जाएगा। ये जब फुल हो जाएगा फिर ऑर्बिटल जो हमारा इलेक्ट्रॉन है इस तरह ये फुल होगा, पहले टू पी में फिर थ्री एस में, फिर ये जब फुल हो जाएगा फिर इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा, फिर ये फुल हो जाएगा फिर इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा, जब ये भी फुल हो जाएगा फिर इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा। यानी हम कह सकते हैं जो हमारा इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिटल में फिलिंग होगा वो कुछ इस तरह फिलिंग होगा। पहले किसमें जाएगा, वन एस में, ये फुल हो जाएगा ऑर्बिटल, फिर टू एस में, फिर आप इस ऑर्बिट में जाएगा टू पी, फिर थ्री एस। ओके, जब ये फुल हो जाएगा फिर आप ऊपर की ओर आइए, फिर थ्री पी, फिर फोर एस, ये फुल हो जाएगा, फिर ऊपर की ओर आइए, फिर three d, four p, five s. जब ये पूरा फुल हो जाएगा तो किसमें आएगा भाई, फोर डी, फाइव पी और सिक्स एस। तो यही रूल को बताने के लिए n + l rule आया है कि हम आखिर जानेंगे कैसे, ऐसे, ऐसे कैसे हो सकता है कि हम कैसे जानेंगे किस ऑर्बिटल का एनर्जी ज़्यादा या कम है। ये तो एक आप समझ लीजिए एक ट्रिक, आप एक ट्रिक के अप्लाई करने पर हम लोगों ने जाना है यहाँ पे। ओके, तो ये आपको लिखने के लिए थोड़ा सा आपको आना चाहिए, आप प्रैक्टिस करिए एक से दो बार तो आप इस तरह का चार्ट लिख, बना लीजिएगा खुद से। Got it. तो अब हम n + l rule apply करके हम लोग जानेंगे कि किस ऑर्बिटल की एनर्जी हम कैसे चेक करेंगे ज़्यादा है, किस एनर्जी, किस ऑर्बिटल की एनर्जी कम है। आइए हम पहले क्या करते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं। ओके, पहले हम कुछ ऑर्बिटल लेते हैं, उसे हम n + l rule से हम लोग उसे चेक करेंगे कि ज़्यादा और कम आखिर हम लोग पता कैसे करेंगे। तो पहले हम कुछ ऑर्बिटल लेते हैं, जैसे हम यहाँ पे लेते हैं हम one s, two s, two p, three s, three p, three d, four s, four p, s p, four d, four f, five s, five p, five d, five f, ओके, अब हम लोग क्या करते हैं, इतना तक हमें चेक करते हैं, इतना ऑर्बिटल का हम चेक कर लेंगे तो आगे आप खुद से कर लोगे। ओके, तो यहाँ पे हम कुछ ऑर्बिटल लिए हैं, उसे हम n plus l rule पे हम लोग अप्लाई करेंगे और हम चेक करेंगे किस ऑर्बिटल की एनर्जी ज़्यादा या कम है। अब ऐसे तो मैंने अब एक टेबल बना करके मैंने देखा था, लेकिन हम आखिर जानेंगे कैसे, इसका क्या मतलब रूल क्या है, फंडा क्या है, हम कैसे जानेंगे किस ऑर्बिटल की एनर्जी ज़्यादा या कम है, तो n plus l rule से हम लोग जानेंगे। अब यहाँ एन और एल क्या है, यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे चार, अब जब क्वांटम नंबर पढ़ोगे तो उस-, उसमें चार वेरिएबल होता है, एक एन, एक एल, एक एम और एक एस। ये चार वेरिएबल मिल करके हमें इलेक्ट्रॉन किस ऑर्बिटल में है उसकी प्रोबेबिलिटी बताता है। ये भी कंफर्म नहीं बता सकता है कि इलेक्ट्रॉन यही ऑर्बिटल में कहाँ पे स्थित है। हाँ, ये चारों मिलकर के बताएगा कि ऑर्बिट में जो है इलेक्ट्रॉन की यहाँ होने की संभावना है कि इलेक्ट्रॉन यहाँ है, कंफर्म नहीं बता सकता कि इलेक्ट्रॉन वहीं पे है। गॉट इट। तो ये हमें aufbau principle बताता है। ओके, ये एन जो है इसे बोलते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इसको क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इसको बोलते हैं एजीमुथल क्वांटम नंबर, इसको बोलते हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इसको बोलते हैं स्पिन क्वांटम नंबर। ओके, तो यहाँ पे हम लोग एन और एल के बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमें n plus l सिर्फ निकालना है। जब इसको हम चारों वेरिएबल को पढ़ेंगे तो वो हम क्वांटम नंबर में हम अच्छी तरह, अच्छी तरह से हम देखेंगे। ओके, तो यहाँ पे आप जान ले, जान चुके हैं एन क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये हमें बताता है कि, कि ऑर्बिट, ऑर्बिटल जो जिसमें इलेक्ट्रॉन है उसकी साइज कितनी है। ये एल जो है एजीमुथल क्वांटम नंबर, ये बताता है हमें उस ऑर्बिटल जिसमें इलेक्ट्रॉन है उसका शेप कैसा है। ओके, यानी ये किस क्या बताता है, ऑर्बिटल का साइज, और ये ऑर्बिटल का शेप बताता है। और इसके बारे में तो हमें फिलहाल जानना भी नहीं है। गॉट इट। तो एन और एल आप जान चुके हैं, N principal quantum number, L azimuthal quantum number. अब, अब यहाँ आप समझिए एन क्या क्या हो सकता है, एन और एल क्या क्या हो सकता है। देखिए एन जो है आपका पॉजिटिव इंटीजर वन से लेकर के कुछ भी हो सकता है, one two three four five six and so one कुछ भी हो सकता है ये। गॉट इट। इस तरह ये कुछ भी जा सकता है। और एल जो होगा, एल, एल जो होगा आपका वो एस ऑर्बिटल के लिए कुछ और होगा, पी ऑर्बिटल के लिए कुछ और होगा, डी ऑर्बिटल के लिए कुछ और होगा, एफ ऑर्बिटल के लिए कुछ और होगा। ओके, एस ऑर्बिटल के लिए जो एल का मान होगा यानी एजीमुथल क्वांटम नंबर वो होगा जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए टू और एफ के लिए थ्री। ये आपको याद रखना है। यानी एस पी डी एफ आप लिख दो, उसके बाद जीरो से लेकर काउंटिंग लिख दो, जीरो से लेकर के आप काउंटिंग लिख दो, तो इस प्रकार आपको याद रहेगा एजीमुथल क्वांटम नंबर यानी कि एल। अब यहाँ पे एन क्या क्या हो सकता है ये तो हम जान चुके हैं, लेकिन हम लेंगे क्या, तो अब हम लेते हैं एक एक ऑर्बिटल और उसे हमें n plus l rule पे हम इसे तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे। ओके, आइए यहाँ पे हम लेते हैं orbital one S, got it. और यहाँ पे हम यहाँ पे लाइन ले लेते हैं ताकि इसे डिवाइड कर सके, कर सके बढ़िया से।
वन एस, टू एस, फिर है हमारा टू पी, फिर है हमारा थ्री एस, फिर क्या है भाई थ्री एस का थ्री पी, फिर हमारा है थ्री पी, फिर हमारा है थ्री डी, फिर फोर एस। आइए इसे हम पहले n plus l rule पे हम लोग तोड़ते हैं। कौन सा हम निकाल, क्या निकाल रहे हैं भाई, n plus L, n plus L हम लोग निकालेंगे। यहाँ पे एन क्या होगा, यहाँ पे समझिएगा आप, जिस ऑर्बिटल का आप n plus l आप निकाल रहे हो तो उसमें जो ऑर्बिटल में जो कोफिशिएंट के रूप में होगा, गुणांक के रूप में होगा, वही आपका एन होगा। मैंने क्या कहा, जिस ऑर्बिटल का आप n plus l निकाल रहे हो, चेक कर रहे हो, तो उस ऑर्बिटल में जो कोफिशिएंट के रूप में यानी कि गुणांक के रूप में जो होगा वही आपका एन होगा, यानी कि वही आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होगा। गॉट it. तो यहाँ आप देखिए, और इस ऑर्बिटल में गुणांक के रूप में क्या है, कोफिशिएंट के रूप में वन, यानी एन बराबर आपका यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे एन बराबर टू हो जाएगा, यहाँ भी एन बराबर टू हो जाएगा, यहाँ एन बराबर थ्री होगा, यहाँ एन बराबर थ्री होगा, यहाँ एन बराबर थ्री होगा, यहाँ एन बराबर फोर होगा, और इसी तरह हम अगला भी हम लोग निकालेंगे। गॉट it. अब एल बराबर तो हम आपको बता चुके हैं पहले, एल बराबर यहाँ पे आपको बताए थे कि एल जो होगा एस, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ पी डी एफ, ये ऑर्बिटल है, तो एल का जो मान होगा एस के लिए क्या होगा जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए टू और एफ के लिए थ्री। ये तो हम लिखा चुक लिख चुके हैं और यहाँ पे मैंने लिख दिया है ताकि आपको याद रहे। ओके, तो यहाँ पे एन बराबर क्या हो जाएगा वन, तो वन प्लस एल बराबर क्या हो जाएगा भाई, एस ऑर्बिटल के लिए एल बराबर क्या होता है जीरो, तो इसको इसको जब आप ऐड करो कितना आ जाएगा वन ही आएगा, zero one plus zero one होगा। अब यहाँ आइए n plus l, अब इसका निकालोगे तो क्या होगा भाई, एन बराबर यहाँ क्या है टू, तो यहाँ पे टू लिख दो। एस एस ऑर्बिटल में एल का मान कितना होता है जीरो, तो यहाँ जीरो लिख दो। जब इसे आप ऐड करोगे तो कितना आएगा टू आएगा। अच्छा अब टू पी में आते हैं, टू पी ऑर्बिटल में, इसमें एन बराबर क्या होगा टू प्लस, अच्छा एल का मान पी ऑर्बिटल में क्या होता है वन, तो इसे आप ऐड करो कितना आता है टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। गॉट it. अब आइए थ्री एस ऑर्बिटल में, यहाँ पे एन बराबर थ्री हो गया हमारा एस, अच्छा एल का मान एस ऑर्बिटल में जीरो होता है, तो थ्री प्लस जीरो कितना होगा भाई थ्री होगा। ओके, अब आइए हम लोग थ्री पी ऑर्बिटल में, यहाँ पे एन बराबर थ्री है, अच्छा पी ऑर्बिटल के लिए एल का मान वन, तो इसे आप ऐड करोगे तो फोर हमें मिलेगा, मिलेगा ना जी। अच्छा अब आइए थ्री डी ऑर्बिटल में, थ्री डी ऑर्बिटल आप चेक करोगे तो यहाँ पे एन बराबर थ्री हो गया। अच्छा डी ऑर्बिटल में एल का मान कितना होगा एजीमुथल क्वांटम नंबर टू, तो यहाँ पे आप टू लिखोगे, आप इससे जब ऐड करो कितना मिलेगा भाई फाइव। उसी प्रकार फाइव एस ऑर्बिटल में आइए, यहाँ पे एन बराबर आपका हो गया फोर प्लस एल बराबर क्या होगा एस ऑर्बिटल में जीरो, तो यहाँ पे आप जीरो लिखो, अब इसे आप ऐड करो कितना मिलेगा चार ही मिलेगा। गॉट it. अब हम लोग इसी प्रकार नेक्स्ट ऑर्बिटल हम लोग लेते हैं और इसी फंडा पे हम लोग तोड़ते हैं।
इसी फंडा पे हम लोग चेक करते हैं। चलिए इतना हो चुका है। फिलहाल वो टेबल समझ लिए, वो, वो टेबल ही समझना काफ़ी था। ओके, लेकिन इसको हम लोग डिटेल से जानेंगे। चलिए फाइव, फोर एस तक हम लोग लिए थे, अब हम लोग फोर पी लेंगे। यहाँ पे फोर पी मैंने लिया, उसके बाद कौन सा ले, फोर डी, उसके बाद फोर एफ, उसके बाद कौन सा फाइव एस, फाइव पी, उसके बाद five D and five F, यानी इतना हम लोग चेक कर लेंगे। Okay, S P D F, ठीक है। आइए हम लोग चेक करते हैं। यहाँ एन बराबर क्या हो जाएगा भाई आपका, यहाँ पे एन बराबर हो जाएगा फोर, n plus l हम लोग तोड़ रहे हैं ना, तो यहाँ पे एन बराबर क्या होगा, फोर होगा। देखिए ऑर्बिटल में कोफिशिएंट के रूप में फोर है, तो फोर प्लस, अच्छा एल का मान पी ऑर्बिटल में क्या होता है, वन, तो आप इसे ऐड करो कितना आएगा, फोर प्लस वन फाइव होगा। चलिए अब इसमें एन बराबर क्या हो जाएगा, फोर, अच्छा डी ऑर्बिटल में एल का मान कितना होता है, टू, आप इसे करोगे एट तक कितना होगा, सिक्स। अब इसमें आइए, इसमें एन बराबर क्या हो गया, फोर प्लस एफ ऑर्बिटल के लिए एल का मान कितना है, थ्री, तो ये आपका जोड़िए कितना आ जाता है, सेवन, कितना आ गया, सेवन। आइए फाइव एस ऑर्बिटल में एन बराबर क्या हो गया यहाँ पे, फाइव एस ऑर्बिटल में एल का मान कितना होता है, जीरो, इसे आप ऐड करो कितना हो जाएगा, फाइव। अब आइए फाइव पी ऑर्बिटल में, यहाँ पे एन बराबर क्या हो गया, फाइव प्लस पी ऑर्बिटल में एफ का मान कितना होता है, वन, आप इसे ऐड करो कितना हो जाता है, सिक्स। अब आइए फाइव डी ऑर्बिटल में, यहाँ पे एन बराबर क्या हमें मिलेगा, फाइव, और एल का मान डी ऑर्बिटल में कितना होता है, टू, आप इसे ऐड करो कितना मिलेगा हमें, six, sorry seven, five plus two seven होगा। चलिए अब हम लोग आते हैं फाइव एस, यहाँ पे एन बराबर फाइव, ओके एन बराबर फाइव है। चलिए एफ ऑर्बिटल में एल का मान कितना होता है, थ्री, आप इसे ऐड करो भाई कितना होगा, एट, फाइनली मुझे एट मिलेगा। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे, चलिए अब हम इसे रफ करते हैं, यहीं पे हम लोग लिखेंगे कि किसकी एनर्जी कम है किसकी एनर्जी ज़्यादा है, उस, उस हिसाब से ऑर्बिटल हम लोग यहाँ पे लिखने वाले हैं। ओके देखिए जिसका n plus l ज़्यादा उसकी एनर्जी ज़्यादा, जिसका n plus l कम उसकी एनर्जी कम, यानी जिसकी एनर्जी कम है उसमें पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा, यही तो हम लोग जान रहे थे। ओके तो यहाँ देखिए वन एस सबसे ज़्यादा, सबसे कम एनर्जी इसकी है, यानी पहले जो मेरा इलेक्ट्रॉन जाएगा कौन सा ऑर्बिटल, ऑर्बिटल में जाएगा, वन एस ऑर्बिटल में, तो यहाँ पर हो गया आपका वन एस, गॉट इट। उसके बाद टू, यहाँ पे देखिए टू एस, वन के बाद बाद कौन सा बड़ा है, two S, two sorry two यहाँ पे बड़ा है, टू एस ऑर्बिटल बड़ा है, तो उसके बाद किस में जाएगा, टू एस ऑर्बिटल में। ओके उसके बाद यहाँ पे देखिए टू पी का थ्री है और थ्री एस का भी थ्री है। देखिए यहाँ पे आप समझिएगा, जब आपका एन और एल समान हो जाए, जब आपका एन और L, N plus L, N plus L आपका जब एक समान हो जाए ऑर्बिटल का, तो आप किसके आधारित निर्णय करोगे कि किस ऑर्बिटल का एनर्जी ज़्यादा है किसका कम है, तो आप देखोगे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कम उसकी एनर्जी कम, यानी उसमें पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा। जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर यानी एन का मान ज़्यादा, उसमें एनर्जी, उसमें जो इलेक्ट्रॉन जाएगा उसमें बाद में जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसमें और इसमें कंपैरिजन करेंगे ना जी, क्योंकि इसका भी थ्री है इसका भी थ्री है, इससे कंपैरिजन कंपैरिजन करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि इसका और इसका समान है ना। तो इसमें हम लोग देखेंगे किसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बड़ा है, यानी एनर्जी उसमें बाद में जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्वांटम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या होता है, एन, जो हमारा ऑर्बिटल में कोएफिशिएंट के रूप में होता है। तो यहाँ पर देखिए टू है, यहाँ पे थ्री है, तो छोटा ये हुआ पहले इसमें जाएगा, ओके, यानी टू पी में पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा, अब फिर इसके बाद जाएगा थ्री एस में, फिर किसमें जाएगा भाई, थ्री एस में। अब आइए थ्री पी, इसमें देखिए इसमें यहाँ भी फोर है और यहाँ भी फोर है, यानी थ्री पी का भी मान फोर है और फोर एस का भी मान फोर है। जब आपका n plus l समान होता है तो किसके अनुसार आप निर्णय लेते हैं कि किस ऑर्बिटल की एनर्जी कम या ज़्यादा है, तो वो n का मान देखते हैं, यानी कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। तो यहाँ पे देखिए थ्री है, यहाँ पे फोर है, तो किसका n बड़ा है, इसका n छोटा है, यानी पहले इसमें जाएगा। देखिए चार का कंपैरिजन आप किस पे करोगे, इससे और इससे करोगे। तो यहाँ पे देखिए पहले थ्री है तो कम इसका है, इसमें फोर है तो इसका ज़्यादा है, तो इसमें पहले जाएगा, पहले थ्री पी में, थ्री पी में जाएगा जी, उसके बाद फिर फोर एस में, ठीक है, ये हो गया। चलिए इसका कंपेरिजन खत्म हो गया। अब आइए फाइव, फाइव में देखिए किसका किसका फाइव है, तीन को यहाँ पे देखिए मान फाइव है, एक थ्री डी ऑर्बिटल का मान फाइव आया है यहाँ एन प्लस एल, एक फोर पी का भी एन प्लस एल फाइव आया है और एक फाइव एस का भी एन प्लस एल फाइव आया है। तो अब निर्णय आप कैसे लोगे, देखिए ऐसा कभी नहीं होगा कि एन प्लस एल भी समान है और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर भी समान है, ऐसा कभी नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देखोगे किसका एन, एन मान बड़ा है, जिसका एन का मान बड़ा होगा उसमें बाद में जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो आइए जिसमें जिसमें फाइव है ना उससे में हम लोग कंपेरिजन करते हैं। फाइव यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे कितना है फाइव है, यानी पहले इसमें जाएगा थ्री डी में, ठीक है, थ्री डी में जाएगा जी, उसके बाद फोर पी में, फोर पी में, उसके बाद किसमें जाएगा फाइव एस में, फाइव एस में, यानी हमारा जो है फाइव वाला जो है वो मेरा क्लियर हो चुका है। अब आते हैं सिक्स में, किसका एन प्लस एल का मान सिक्स आया। देखिए एक फोर डी ऑर्बिटल का मान सिक्स आया, एक, एक फाइव पी का, ओके। तो अब आप किसके अनुसार निर्णय लोगे भाई, तो देखोगे किसका एन बड़ा है, तो इसका एन छोटा है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, तो इसमें पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा, यानी कि क्या होगा भाई फोर डी, फोर डी, उसके बाद आपका जाएगा फाइव पी में, फाइव पी में। ये कब आप निर्णय लेते हो? जब आपका एन और एल समान हो जाए तब आप एन का मान देखना किसका कम है, पहले उसमें जाएगा। ओके, चलिए हो गया, सिक्स का भी काम हो चुका है। अब आइए सेवन में, देखिए एक फोर एफ का एन प्लस एल सेवन आया है, एक फाइव डी का एन प्लस एल सेवन आया है। तो आप किसके अनुसार निर्णय लोगे क्या ऑर्बिटल किसका एनर्जी कम है? तो देखोगे एन का मान, देखिए यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव है, पहले इसमें जाएगा यानी फाइव फोर एफ में जाएगा, तो फोर एफ और फिर किस में जाएगा भाई, फाइव डी में। ओके, पहले फोर एफ में फिर फाइव डी में। ओके, और फिर लास्ट मेरे पास बचा हुआ है फाइव एफ, एट तो यहाँ पे एक ही है, इससे ज़्यादा हम लोग लेते हैं ऑर्बिटल तो हमें एट भी हमें मिलता है, दो से तीन भी मिल सकता है, चार भी मिल सकता है। ओके, तो यहाँ पे लास्ट हमारा जो जाएगा फाइव एफ में जाएगा। तो इस प्रकार आगे भी ऑर्बिटल का आप खुद से energy N plus L rule से मालूम कर लोगे। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में हम लोग इतना ही हमें सीखने आ, सीखना था कि हम लोग कैसे हम लोग तय करते हैं कि जो हम जो चार्ट बनाए थे कि एनर्जी इसका एनर्जी ज़्यादा है या कम है, तो वो n plus l rule से हम लोग चेक करते हैं। ओके, तो इस प्रकार हम लोग सीखे हैं यहाँ पे aufbau principle, गॉट इट। तो आपको मैं एक वो जो चार्ट मैंने बनाया था इसमें रफ कर दूँ, ओके मैं इसे रफ कर देता हूँ, चाहे तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, गॉट इट। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसे रफ कर देता हूँ। तो aufbau principle किस पे आधारित है, एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल या subshell, है ना जी। चलिए वही जो चार्ट है वो आप स्पीड में कैसे बनाओगे, इलेक्ट्रॉनिक की जब कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो आप आपको पता नहीं चलेगा। ओके, तो उसमें आप कॉपी में जल्दी से साइड में छोटा सा साइड में एक तुरंत वो वाला जो मैंने चार्ट बनाया है वो आप जल्दी से टेबल वो बना लोगे। ओके, पहले क्या है, one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D, four F, five S, five P, five D, five F, फिर आपका six S, six D, six P, six D, पहले इसमें जाएगा, फिर इसमें जाएगा, फिर इसमें जाएगा। ओके, फिर आपका इसमें जाएगा, फिर आपका इसमें जाएगा, फिर आपका इसमें जाएगा। इस प्रकार हमारा जो है इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फिल होगा ऑर्बिटल में, पहले वन एस में, फिर टू एस में, फिर टू पी, फिर थ्री एस में, फिर ऊपर आइए थ्री पी में, फिर फोर एस में, फिर ऊपर आइए थ्री डी, फिर फोर पी, फिर फाइव एस में। ओके, और ये तो आप जानते ही हैं कि एस ऑर्बिटल में ज़्यादा से ज़्यादा कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो। ओके, पी में सिक्स, डी में टेन, एफ में, एफ में आपका चौदह। ओके, तो ये आप तो जानते हैं। ओके, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये मैक्सिमम रह सकता है, इससे ज़्यादा इससे कम रहेगा लेकिन ज़्यादा नहीं रहेगा। ओके, तो अब इसके बाद हम लोग सीखने वाले हैं क्या भाई, हंड्स रूल। और हंड्स रूल के बाद हम थर्टी एलिमेंट का हम लोग क्या करेंगे, electronic conflagration करेंगे, और इन दोनों का रूल देखिएगा वहाँ पे फॉलो होने वाला है। ओके, सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। तो अगर आपने मेरे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, मेरे इंस्टा पे फॉलो करिएगा क्योंकि मैं इंस्टा पे एक्टिव रहता हूँ और वहाँ मैसेज करिएगा तो हम आपके मैसेज को रिप्लाई कर सकते हैं। ओके, और और फ्रेंड्स मेरा बस इतना ही आज की इस वीडियो में रहने देते हैं। So thank for watching. Support करने के लिए हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। So thank you for watching, got it.